दोस्तो आज मैं आपको भेडिया और पिटवॉल में कमपेरजन करके बताने वाला हो की इन में कौन सबसे ज़्यादा ताकतवर और सकती साली है जिसमें एक तरह पिटवॉल डोग है जिसे आम तोर पे अपने घर में पालते है वहीं दूसरी और भेडिया जो अपने दम पर अपना पेड़ भरने के लिए जंगलों में खतरनाक से खतरनाक जानवरों का सिकार कर लेता है ये दोनों ही जानवर काफी ज़्यादा किसमके होते है जो इस वीडियो को और भी ज्यादा इंट्रस्टिंग बना देता है इसलिए इस वीडियो को आखर तक जोड़ देखना लेकिन इससे पहले स्वागत आपका हमारे चैनल ग्रेट एंवर्मेंट पे अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बगल वाला बैल आइकन होन कर दे दोस्तों सायद आप ये बात भली बाती जानते ही होंगे कि डोग्स का भेडियों के सब काफी करीवी रिष्टा है जिसकी वज़े से इनके कुछ लक्षन डोग में आज भी मुझूद है अगर बात हम भेडियों की करें तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि भेडियों खुंकार और हमला नहीं करते हैं इन्हें जब भी मौका मिलता है ये उसका फाइदा जरूर उठाते हैं ये आम तोर पर सपेद, भूरे और काले कलर के होते हैं हाला कि आकरटिक डिप पर पाई जाने वाले लगबख सभी भेडिये सपेद रंके होते हैं ये भी सेरों की तरह अपना संगठन बना कर रहते हैं जिसकी वज़े से टेरेटरी को लेकर अकसर इनके बीच में भेडियों की संख्या लगबख तीन लाग तक मापी गई थी अंतराष्टे संग ने इसे कम से कम चिंता का विसे माना है ये मनुस्य से दूरी रहना पसंद करते हैं भेडियों द्वारा मनुस्य पर हमले के कुछ ही केस हैं एक अडल्ट भेडिये के लंबाई 105 से 160 सेंटीमि और ताकतवा डोग में से एक माना जाता है ये किसी खुंखार जानवर से कम नहीं अगर इने ठीक तरीकने से ट्रेंड ना किया जाये तो ये इंसानों के लिए काफी ज़्यादा घातक हो सकते हैं पिटबूल नीडर किसम का डोग ब्रेड है खतरा मैसूस होने पर ये तुर इसके कारण ये डोग मेडिया में हाइलाइट रहते थे सर्नियुक्त राज्या अमेरिका में ये सब बैन होने के बावजूद इन्हें गैर कानुनी रूप से लड़ाया जाता था इनका नेचर भी काफी ज़्यादा अग्रेसिव होता है एक पिटबूल का वजन लगबक 27 क पिलों के आसपास होता है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताए कि आपको इन दोनों जानवरों में से कौन सबसे ज़्यादा ताकत वर लगा और यहां से जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करके अपने दोस्त